हैलो दोस्तों, Adijupali Education के reasoning क्लास में आप लोग का स्वागत है। ये अभी clock बता रहे हैं हम आप लोग को। clock में कौन साइड ख़त्म कर चुके हैं, अपोजिट साइड भी ख़त्म कर चुके हैं, ठीक है। उसके बाद राइट एंगल भी पिछले वीडियो में बताया जा चुका है। आज हम आपको बताएंगे mirror image clock and water image of clock. ये आज आपको ख़त्म कर देंगे। उसके बाद आपका बचेगा एंगल एंड रिफ्लेक्स एंगल जो और मिसलेनियस, जो अगले वीडियो में आप लोग को हम समाप्त कर देंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मिरर इमेज। तो mirror image of mirror image का कॉन्सेप्ट है कि राइट का चीज़ जो रहेगा वो लेफ्ट में दिखाई देगा, ठीक है, और लेफ्ट का चीज़ जो रहेगा वो राइट में। जब आप लोग खड़े होते होंगे मिरर के सामने तो आप देखते होंगे कि जो राइट का चीज़ है वो लेफ्ट, यानी राइट हैंड आपको लेफ्ट हैंड जैसा लगेगा, लेफ्ट हैंड राइट हैंड जैसा लगेगा, ठीक है ना। तो इसमें भी वही होता है। जैसे मान लीजिए कि आपसे पूछा बोला जाएगा कि पाँच बज के, ये जैसे इसी क्वेश्चन को ले लेते हैं, पाँच बज के पैंतालीस मिनट हुए तो उसका वास्तविक समय क्या हुआ होगा। तो मान लीजिए पाँच बजकर पैंतालीस मिनट, तो पाँच पर एक सुई रहेगी घंटे वाली और एक सुई नौ पर रहेगी। तो इसमें जस्ट उल्टा लगेगा। उल्टा मतलब आप एक लगेगा आपको कि मिनट वाली सुई तीन पर है और ये सुई इसके उलट कहाँ है, सात पर लगेगी आपको, इस तरह से लगेगी, ठीक है। तो ये पाँच पर एक्चुअली में ये पाँच बज के पैंतालीस मिनट जो हुए हैं, ये एक्चुअली में ये सुई थोड़ा सा यहाँ, यहाँ आ जाता है बीच में। तो क्या आई है, पाँच और छः के बीच में, तो इधर छः और सात के बीच में आपको लगेगी यहाँ पर, मतलब थोड़ा सा यहाँ लगेगी ये, ठीक है। ये उल्टा इमेज बनता है, ठीक है। कोई दिक्कत इसमें? ये, ये है मिरर इमेज। बस इसी को ही आप कंप्लीट कर लीजिएगा, आपका आज का ये एक्सरसाइज खत्म हो जाएगा। तो इसमें इसका ट्रिक जो है, ट्रिक आप याद रखिएगा कि इसमें जो, जो भी समय दिया हो रहेगा उसे ग्यारह अनुपात साठ में, यानी ग्यारह घंटा साठ मिनट में माइनस कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। तो बस ये ट्रिक को याद रखिए, कुछ नहीं है, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो पाँच बजकर पैंतालीस मिनट ये बनाना था कि दर्पण में देखने से यह प्रतीत होता है कि घड़ी में पाँच बजकर पैंतालीस मीटर ब-, पैंतालीस बजे हैं, तो वास्तविक समय क्या है। तो इसमें हम क्या करेंगे कि ग्यारह और साठ को क्या कर देंगे, ऐसे हम करके माइनस करेंगे, नीचे में पैंतालीस, ठीक है। माइनस कर दीजिए आराम से, दस में से पाँच गया, पाँच हो गया, ये हो गया एक, और इधर हो गया ग्यारह में से पाँच गया छः, तो कितना बच गया, छः बजकर पंद्रह मिनट आंसर हो गया इसका। एकदम इजी है, कोई दिक्कत नहीं है। तो अगले क्वेश्चन में हम लोग चलते हैं।
अगला क्वेश्चन है, दर्पण में देखने पर यह प्रतीत होता है कि घड़ी में ग्यारह पच्चीस बजे हैं, तो वास्तविक समय क्या है? तो इजी है, तो ग्यारह बजकर साठ मिनट में हम क्या कर देंगे, ग्यारह बज के साठ मिनट में हम क्या कर देंगे, इसे ग्यारह पच्चीस को माइनस कर देंगे। ठीक है, कोई दिक्कत? तो देखिए दस में से पाँच गया, पाँच आ गया, ये पाँच एक इधर चला गया तो ये पाँच में से दो चला गया, तीन आ गया और ये जीरो हो गया। ठीक है, तो जीरो हो गया, तो अब इसका आंसर हो गया कितना, जीरो का मतलब क्या, जीरो जीरो जब बजते हैं तो कितना बज जाता है, बारह। कितना बज जाता है, बारह बज जाता है, यानी बारह बजकर पैंतीस मिनट, ये इसका आंसर हो गया। बारह बज के पैंतीस मिनट कौन हो गया, ये समझ में आ रहा है ना। जीरो जीरो का मतलब बारह बजना होता है, जीरो जीरो का बजना का मतलब जीरो जीरो बजे, इसका मतलब क्या होता है, जीरो जीरो बजे, इसका मतलब, इसका मतलब बारह बजे हैं। ठीक है, कोई दिक्कत? चलिए तो एक क्वेश्चन और देखते हैं, आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। दर्पण में देखने से यह प्रतीत होता है कि घड़ी में बारह तीस बजे हैं, तो वास्तविक समय क्या होगा? तो क्या करेंगे हम लोग, ग्यारह साठ से क्या कर देंगे, इसे बारह तीस को माइनस कर देंगे। बारह तीस मतलब जीरो तीस, ठीक है ना, जीरो तीस ना, बारह बजने का मतलब क्या होता है, जीरो बजना, तो जीरो लिख दिए यहाँ पर, ठीक है, जीरो तीन और ग्यारह में से जीरो माइनस करेंगे ग्यारह, यानी ग्यारह बज के तीस मिनट आंसर हो गया। ठीक है, यहाँ पर हम एक ट्रिक का खासियत बता देते हैं। ट्रिक आप याद कैसे रखिएगा, ये ट्रिक कुछ नहीं है, ट्रिक हम बारह में से ही घटा रहे हैं सब चीज़ को। बारह में ये बारह ही बजा हुआ, ग्यारह बज के साठ मिनट, साठ मिनट मतलब एक घंटा, यानी बारह बज गया, तो हम इसे बारह में से भी माइनस करेंगे तो यही आंसर आएगा। देख लीजिए, बारह में से ग्यारह पच्चीस को माइनस कर दीजिए, कर दिए तो इधर जाएगा, तो ये जब भी इधर जाएगा तो साठ साठ मिनट हम पहचान लेते हैं, लेते हैं ना, तो एक घंटे बराबर साठ मिनट होता है, साठ आ गया था, तो ये पाँच पैंतीस और इधर कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, वही है, लेकिन आप लोग को फास्ट बनाना है तो कंफ्यूज ना हो जाए, कुछ गलत ना हो जाए, इसके लिए डायरेक्ट ये ट्रिक बना दिया गया है आपके लिए, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, यहाँ पर कट गया है थोड़ा सा, इसको ऊपर लिख देते हैं जीरो पैंतीस। ठीक है, तो आइए हम आगे, आगे देखते हैं वाटर इमेज। वाटर इमेज भी इजी है। तो वाटर इमेज का क्या है कॉन्सेप्ट, इसका कॉन्सेप्ट है कि जैसे घड़ी में बाएँ का चीज़ दाएँ, दाएँ का चीज़ बाएँ दिखता है, उसी तरह से इसमें ऊपर का चीज़ नीचे और नीचे का चीज़ ऊपर, यानी जो चीज़ नीचे रहेगी उसके जस्ट ऐसे उल्टा नजर आएगा। जैसे मान लीजिए कि इस तरह से ये पेंसिल है तो ये इस तरह से नजर आएगी, उल्टा एकदम। ठीक है, तो ऊपर का चीज़ नीचे है, नीचे का चीज़ ऊपर नजर आएगी। ठीक है, तो मान लीजिए कि बजा हुआ है दस बजकर पैंतीस मिनट, मान लीजिए बजा हुआ है दस बजकर पैंतीस मिनट, तो मैं ये पैंतीस यानी मिनट की सुई यहाँ होगी और ये घंटे वाली जो सुई होगी थोड़ा सा दस से आगे चली जाएगी, ठीक है। तो इसका जो इमेज बनेगा यानी इधर वाटर इमेज जो बनेगा वो कैसा बनेगा, तो ये नीचे वाला चीज़ ऊपर चला जाएगा, यानी छः से एक आगे है तो ये बारह से एक पीछे, यानी यहाँ नजर आएगी ये, यानी ऊपर जस्ट ऐसे ऊपर हो जाएगी, ठीक है। और ये वाली चीज़ नीचे नजर आएगी, यानी ये कहाँ पर है, एक पीछे, यानी इस दोनों के बीच में है, यानी ये दोनों के बीच में, ये सात और आठ के बीच में आ जाएगी, यानी इस तरह से नजर आएगी। यानी आठ बजने में पाँच मिनट अभी बाकी, यानी सात बज के पचपन मिनट में पचपन मिनट बजा हुआ ये नजर आएगी, ठीक है। कोई दिक्कत इसमें नहीं है। अब चलिए इस पर क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन बनाते हैं कैसे बनता है जो, ठीक है। तो इसको क्वेश्चन बनाने के लिए पह-, सबसे पहले इसका ट्रिक समझ लीजिए। ट्रिक क्या है, तो ट्रिक इसमें है कि आ, इसमें दोनों चीज़ को यानी मिनट, घंटे और मिनट, घंटे और मिनट का अलग-अलग ट्रिक है, अलग-अलग ट्रिक है। तो घंटे का ट्रिक पहले देखते हैं, आवर का ट्रिक। तो आवर का ट्रिक क्या है, तो आवर का ट्रिक है कि जब पाँच या पाँच से कम बज रहा हो, पाँच या पाँच से कम बज रहा हो, पाँच बजे या पाँच से कम बजे, पाँच से कम, पाँच बजना यानी पाँच से कम यानी मान लीजिए दो बज गया है ना, तो उसको हम पाँच से ही माइनस करेंगे। कितना से माइनस करेंगे, पाँच या पाँच से कम बजेगा तो उसे पाँच से घटाएंगे, ठीक है, पहला। और दूसरा क्या, दूसरा में हो जाएगा कि यदि, यदि पाँच से ज़्यादा बजेंगे तो, तो पाँच से ज़्यादा बजेंगे तो पाँच से ज़्यादा यानी छः बज गया, सात बज गया, पाँच से ज़्यादा बजे तो सत्रह से घटाएंगे, सत्रह से घटाएंगे, ठीक है। अब इसे याद कैसे रखिएगा, पाँच याद रखना है सिर्फ, पाँच के बाद सत्रह कैसे याद रखिएगा, पाँच में बारह घंटा के बाद पाँच में बारह घंटा जोड़ देंगे तो घंटा तो बारह घंटे होते हैं, तो बारह घंटे दोगे सत्रह, कोई दिक्कत नहीं है, इजी है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। चलिए अगला चलते हैं मिनट में। तो मिनट का ट्रिक, मिनट का ट्रिक क्या है, मिनट के ट्रिक में क्या करेंगे, तीस मिनट या तीस से अधिक हो, तीस या तीस से कम, सॉरी कम बज रहा हो तो क्या कर देंगे, तीस से घटा देंगे, और मिनट कितने का होता है, साठ मिनट का होता है ना, तो साठ इसमें जोड़ दीजिए, तीस में साठ जोड़ देंगे तो दूसरा आ जाएगा। यानी तीस से जब ज़्यादा होगा तो तीस मिनट से अगर ज़्यादा होगा, मैंने तीस मिनट से ज़्यादा, ये मान लीजिए चालीस मिनट हो रहा है, तो उसे क्या करेंगे, तीस मिनट से ज़्यादा होगा तो तीस मिनट से ज़्यादा हो तो नब्बे से माइनस करेंगे, नब्बे से घटाएंगे। ठीक है, समझ में आ गया। तीस मिनट से ज़्यादा हो तो नब्बे से घटाएंगे। ती, तीस अगर होगा तो क्या करेंगे, तीस से कम तो क्या कर देंगे, तीस से ही घटा देंगे। अगर तीस से ज़्यादा होगा तो नब्बे से घटा देंगे। इजी है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। चलिए इसे हम बनाते हैं, अब कैसे बनता है। तो पहला क्वेश्चन है, जल में देखने से यह प्रतीत होता है कि घड़ी में दो बीस बजे हैं, वास्तविक समय क्या होगा। तो दो बीस बजे हैं यानी कितना है ये, पाँच या पाँच से कम है, तो पाँच से कम है, तो पाँच से कम है तो पाँच में से माइनस करेंगे, तो पाँच में से माइनस इसको कर दो तो कितना आएगा, तीन आएगा। और ये क्या है, बीस, तीस या तीस से कम है ना, तो तीस या तीस से कम है तो इसको कितना से माइनस करेंगे, तीस, तीस में से माइनस कर देंगे इस बीस को, तो कितना आ जाएगा, दस, यानी तीन बजकर दस मिनट। कोई दिक्कत नहीं है। चलिए दूसरा चलते हैं। जल से देखने पर प्रतीत होता है कि घड़ी में छः चालीस बजे हैं, वास्तविक समय क्या होगा। तो क्या है, ये पाँच या पाँच से ज़्यादा है ना, तो पाँच से ज़्यादा है तो क्या करेंगे, सत्रह में से माइनस कर देंगे छः को, घंटा को अलग है ना, तो घंटा को माइनस कर दें तो कितना आ गया, ग्यारह आ गया। और ये चालीस को क्या, तीस से ज़्यादा है, मिनट वाला अलग, तीस या तीस से ज़्यादा है तो ज़्यादा है तो क्या नब्बे से माइनस कर देंगे, तो नब्बे से माइनस कर देंगे चालीस को तो कितना आएगा, पचास आ जाएगा, यानी ग्यारह पचास आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत नहीं है। आपका वाटर इमेज और मिरर इमेज दोनों खत्म हो गया। अगर आपको ये ट्रिक अच्छा लगा है तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ठीक है। क्या कि बिना गुरु दक्षिणा का कोई ज्ञान नहीं है, ठीक है ना। तो ज्ञान लेना है तो थोड़ा सा गुरु दक्षिणा देना होगा, तो इसे लिए, उसी के लिए क्या करना पड़ेगा, आप अभी के अभी लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद, thank you, जय हिंद।